आप सभी लोगों को मालूम होगा कि हम लोग देश के वरिष्ठ पत्रकारों के बारे में बात कर रहे हैं, उनकी बायोग्राफी कवर की जा रही है। इससे पहले आप लोगों ने देखा होगा कि राजदीप सरदेसाई के बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी। और आपके मन में भी अगर किसी पत्रकार का नाम आता है तो उसे बताइए, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। आज हम लोग बात करेंगे sagarika ghose के बारे में। और आपको मालूम होना चाहिए कि sagarika ghose राजदीप सरदेसाई की पत्नी है और देश की वरिष्ठ पत्रकारों में इनकी गिनती भी होती है। ठीक है, तो आप लोग इन्हें स्क्रीन पर देख भी रहे होंगे। एक कौन है? sagarika ghose। अगर हम लोग इनके नाम की बात करें तो sagarika ghose इनका नाम है। और इनके जन्म की बात करें तो आप देखेंगे 8 नवंबर 1964 में इनका जन्म होता है। कहाँ? नई दिल्ली में। एक बार आप लोग भारत को भी देख लीजिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप लोगों को नई दिल्ली देखने को मिल जाएगी। यही इनका जन्म होता है। और इनके अगर हम लोग पिता की बात करें तो भास्कर घोष इनके पिता का नाम और चित्रलेखा घोष इनकी माता का नाम। और जीवन साथी कहिए या फिर पति कहिए तो राजदीप सरदेसाई इनके पति का नाम है। और बच्चे की बात करें तो बेटा, इनके बेटा एक बेटा है ईशान और बेटी है तारणी। ठीक है, और अगर हम लोग sagarika ghose के शिक्षा की बात करें तो सेंट स्टीफन कॉलेज दिल्ली से अपनी शुरुआती शिक्षा लेते हैं। फिर उसके बाद आप देखेंगे मैगडलेन कॉलेज ऑक्सफोर्ड से अपनी शिक्षा लेते हैं और Saint Antony college Oxford MPhil करती हैं। सेंट एंटनी कॉलेज ऑक्सफोर्ड से एमफिल करती हैं। और इनकी अगर हम लोग व्यवसाय की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि पत्रकार हैं, समाचार एंकर भी हैं और लेखक भी हैं। कुछ पुस्तकें भी इनके द्वारा लिखी गई हैं, उन पर भी बात करेंगे। अगर हम लोग पत्रकारिता के सफर की अगर बात करें sagarika ghose की, तो इन्होंने 1991 में अपने पत्रकारिता शुरू की हुई थी और उन्होंने टाइम्स ऑफ इंडिया हो, आउटलुक पत्रिका हो या फिर आप देखिए the Indian express में काम किया हुआ है। 2004 में वह क्वेश्चन टाइम्स इंडिया की मेजबानी करने वाली पहली महिला बनी हुई थी। ये आप लोग सामान्य जानकारी के लिए, जनरल नॉलेज के लिए ये लाइन आप लोग याद रख सकते हैं। 2004 में वह क्वेश्चन टाइम्स इंडिया की मेजबानी करने वाली पहली महिला बनी थी। वह समाचार नेटवर्क CNN IBN की उपसंपादक और प्राइम टाइम एंकर थी और मुकेश अंबानी के नेतृत्व वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड द्वारा नेटवर्क का अधिग्रहण करने के बाद 5 जुलाई 2014 को sagarika ghose ने CNN IBN से इस्तीफा दे दिया था। वह चैनल की डिप्टी एडिटर थी उस समय, कब? जब ये इन्होंने इस्तीफा दिया था। और अभी की बात करें तो टाइम्स ऑफ इंडिया में से जुड़ी हुई है, अभी किस न्यूज चैनल से जुड़ी हुई है? टाइम्स ऑफ इंडिया से जुड़ी हुई है। इन्हें कुछ पुरस्कार भी दिए गए हैं, इन पुरस्कारों को भी आप लोग देख सकते हैं। उनके शो क्वेश्चन टाइम दीदी पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और छात्रों के साथ दर्शकों पर आधारित बातचीत, जिसमें ममता बनर्जी बीच से ही बाहर निकल गई थी। उन्हें 2013 में सर्वश्रेष्ठ सार्वजनिक वाद विवाद शो के लिए एंटी अवार्ड भी मिला था। किन्हें? sagarika ghose को। पत्रकारिता में उत्कृष्टता के लिए ITA पुरस्कार से भी इन्हें नवाजा जा चुका है। और sagarika ghose को फिक्की महिला संगठन से पत्रकारिता में उत्कृष्ट पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। उन्हें सेंट स्टीफंस से विशिष्ट पूर्व छात्रों के लिए CF Andrews पुरस्कार भी मिल चुका है। और sagarika ghose को भारतीय टेलीविजन अकादमी से ITA सर्वश्रेष्ठ एंकर पुरस्कार भी मिल चुका है। sagarika ghose को आप देखेंगे पत्रकारिता के लिए CH Mohammad Koya राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। इनकी अगर हम लोग कुछ पुस्तकों की बात करें, कुछ प्रकाशित कार्य भी किए हुए हैं, तो इसमें आप देखेंगे sagarika ghose ने 1998 में प्रकाशित the जिन डिंकर्स और 2004 में ब्लाइंड फेथ के दो उपन्यासों के लेखक भी रही हैं। और the जिन डिंकर्स को नीदरलैंड में भी प्रकाशित किया गया था। और घोष ने 2017 में पूर्व भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की जीवनी इंदिरा भारत की सबसे शक्तिशाली प्रधानमंत्री भी प्रकाशित की हुई थी। आप सभी जानते हैं कि एकमात्र प्रधानमंत्री हुई अभी तक महिला, वो थी इंदिरा गांधी। और आप देखेंगे कई लोग कहते रहते हैं कि वो बहुत कमजोर प्रधानमंत्री थी, लेकिन मेरा ऐसा नहीं मानना है। आप सभी जानते हैं कि पाकिस्तान ने उनसे टक्कर ली 1971 में। आप देखिए पाकिस्तान के दो टुकड़े कर दिए थे, एक नया देश उभर के आया था बांग्लादेश, समझ रहे हैं आप लोग। इन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी की जीवनी भी लिखी हुई है, ठीक है। और अपनी 2018 की नॉन फिक्शन किताब Why I am a Liberal, a manifesto for Indians who believe in individual freedom में घोष ने खुद को एक उदारवादी के रूप में वर्णित किया हुआ है, जो कानून के शासन, सीमित सरकार और मजबूत में विश्वास करता है। और इनके कुछ विवाद भी जुड़े हुए हैं इनसे। तो आप सभी जानते हैं कि रविशंकर जो रविशंकर हैं, इनका एक हिंदू आध्यात्मिक नेता हैं, श्री रविशंकर, इनका इंटरव्यू लिया हुआ था सागरिका ने, उस कारण ये काफी चर्चा में आई हुई थी। तो ये बात है 9 नवंबर 2011 की। एक शो में घोष ने हिंदू आध्यात्मिक नेता श्री रविशंकर का इंटरव्यू लिया था और उनमें कई सवाल पूछे, उनके उत्तरों का विरोध और आलोचना की। अब भी रविशंकर स्क्रीन पर थे और CNN IBN live video feed पर दिखाया गया था। हालांकि रविशंकर का इंटरव्यू उससे पहले हुआ था और उनके उत्तरों को थोड़ा संपादित करके घोष के लाइव सवालों के उत्तर के रूप में प्रस्तुत किया गया था, यानी कि एडिट किया गया था। जब इस बात की आप देखेंगे आलोचना की गई तो सागरिका घोष ने तकनीकी मुद्दों का हवाला दिया और बाद में घोष और CNN IBN ने औपचारिक रूप से माफी भी मांग ली थी। तो ये कहानी है, कुछ पॉइंट है इनकी सागरिका घोष के बारे में, ठीक है। तो ये सामान्य जानकारी के लिए मुझे लगता है कि एक ओवरव्यू हम लोग सभी पत्रकारों के बारे में ले लेंगे, क्योंकि आप देखिए कि आप सभी जानते हैं कि अभी तक इन्होंने अपनी बायोग्राफी नहीं लिखी हुई है, आत्मकथा नहीं लिखी हुई है कि उसे पढ़कर हम लोग उनके बारे में सभी जानकारी इकट्ठी कर लें। अभी गूगल पर या कहीं किताब में कोई जानकारी रहती है तो वहाँ से लेकर आप लोगों को बता दी जाती है, ठीक है। अगर आपके मन में भी किसी का नाम हो, किसी चर्चित व्यक्ति का, उसके बारे में बात करनी है तो बताइएगा, उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक।